क्या आपकी साधी हो चुकी है को इंग्लिस में have you been married कते हैं नेश्ट है वो कपरे धो चुकी है को इंग्लिस में see watch washed clothes कते हैं नेश्ट है क्या कर रही है तू को इंग्लिस में what are you doing कते हैं नेश्ट है मा खाना बना चुकी है को इंग्लिस में mom has cooked food कते हैं गारी छुट चुकी है को इंग्लिस में the train has left कते हैं वो गित गा चुकी है को इंग्लिस में she has sung the song कते हैं वो घर चा चुकी है को इंग्लिस में she has gone home कते हैं चुका है चुकी है या चुके है को इंग्लिस में has have का यूज करते हैं दोस्तो इसके साथ भरव का यूज करते हैं